लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करेंश सुषरी किराओं प्रेस्टों करें ऊिस्टी अल Dन्सक्राइब करें MARे खुषरा शनाइब करें खुषरा था करेंक्टा अध ed य雅 दिल ढूंता है फिर वहे वर्सत के रात दिन दिल ढूंता है फिर वहे वर्सत के रात दिन बैठे रहे पसवडे जाना किये हुए दिल ढूंता है फिर वहे वर्सत के रात दिन चाड़ की नरम दूपार आंगन में लेट करें आखों पे खीच करें आचल के साय को आंगे पड़े रहे कभी करवक लिये हुए दिल ढूंता है फिर वहे वर्सत के रात दिन या गर्मियों की रात जो पुरवाया चले तंडी सफेद चादरों पे जागे देर तक तारों को देश उचे रहे जट पर पर दूंता है फिर वहे वर्सत के रात दिन आपके दवायों से तो फूब पहचानते हैं आप अँनी से तो बदनाम हुए अगाए वैसे जितने दौक्टर दोस्त हैं हमारे सब आपी की दवायों प्रिस्काइब करते हैं यस मेडिसिंस का तो आदकल बाजार में सिख्का बैठा हुआ है जियां मस्टर चावला आपका हेड़ ओफिस कालकटा में है जी हां मैं तो आपके लिए सिर्फ इस कोठी का अरिजमेंट करने के लिए आया था बाली साब का फोन आया था अब बाम्बे में सेटिल हो गए हैं बड़े खुबसूरती से मैंटेन कर रखा है घर को यहां पार्सियों के यही तो खूबी है सौ सौ साल गोजर जाएं लेकिन उनका वाल पेपर तो खराब नहीं होता नमस्ते साब नमस्ते सुनाया आपको खाने बीने का बहुत शोक है इसलिए आपके लिए महराजी का इन्जाम किया बहुत अच्छा खाना बनाते हैं गिल्ज मेडिसंस की जुड़वा गोलियां पानी से लीजे या दूद से सरदर्द खासी और जुकाम से फौरण आराम दिलाएं यहां भी मेरा पीछा नहीं छोड़ती है दौईयां आप ही की इजाद की हुई दवा है डॉक्तर गिल्ची यहां मैं कहां इंकार कर रहा हूं वही तो कह रहा हूं मैं मेरे की हुए कर्म मेरे पीछे लगए छोड़ती ही नहीं मुझे आप दाजविंक पहली बारा हैं नहीं एक बार पहले भी आ चुका हूं पात साल पहले करीब पचीस साल हूए हुगी डॉक्तर का इमतहान देने से पहले बलके एक एकजिडेंट हो गया था एक ईखि लड़की से इश्ग हो गया था हँ हो जाता है लाक्र साथ जाणी में हमारा भी हो गया था उसही से जी हाँ, मतलब यह है के हेल इस्टेशन पर इश्क हो गया था और अब उसी के थीन बच्चों का बाप हूँ मैं नहीं वै, ऐसी कोई हरकत हमने उसके साथ नहीं की इसलिए आप बच गए और हमें शादी करनी पड़ी सुनो जी साथ क्या नाम है तुमारा? मंगल सिंग साथ मंगल सिंग साथ साथ नहीं साथ, मंगल सिंग देखो किसी से कहकर कुर्सी यां बाहर रखा दो हम आई ही बैठेंगे जी साथ एक्स्क्यूज मी डॉक्टर गेल मैं इजाज़त चाहूँगा, हॉस्पिटल में कुछ काम है शाम को हाजर हो जाऊँगा, ओके? मिस्टर चावला मिस्टर चावला आप भी चलिए, तकलुफ की कोई जरूरत नहीं मैं जरा नाद होके रेस करता हूँ शाम को मिलेंगे अच्छी बात आप आप आराम कीजिए, हम शाम को मिलेंगे और अगर आपको किसी बात की जरूरत हो, तो मेरा कार डख लीजिए ओकी चलिए अरे ध्यान सिंग हाजी क्यों सुबह सुबह ठंडा पानी डाला है गाड़ी पर मुझे तो देख देखके ठंड लग रही है, तुझे कुछ नहीं होता अभी से धुलों तो अच्छा है, साब ने उठते के दिया गाड़ी निकालो तो क्या करूंगा ये कलकत्ता नहीं है, दारजली है और छुट्टी पर आये हैं गिल साब इतनी जल्दी नहीं उठेंगे खल से तो तो सच मुझ यही हाल है ग्यारे बची तक तो महीं उठ्रार करता रहा वो जागे ही नहीं? साहब नाश्ता कब करेंगे? आज बहुत हेवी नाश्ता करेंगे. कल से कुछ नहीं खाये साहब ने. कब करेंगे? जैसे ही जागेंगे. कौन जागेगा? बड़े साहब. बड़े साहब तो सुबह सुबह. अब तो बहुत बदल गया है यह स्टेशन, बहुत साल पहले जब मैं यहां आया था, तो इतनी कारे नहीं हुआ करती थी यहां, सिर्फ रिक्षे ही चला करते थी जादा तो, अभी तो सीजन भी नहीं है साब, जब सीजन आएगा तो देखिएगा, इतना रश होता है, लोगो को रहनी के लिए जगा भी नहीं मिलती है, हाँ, उस वक्त तो किसी के घर पी भी पेइंगेस की तरह जगा मिल जाती थी, मैं खुद एक ठेकेदार थी मिस्टर, जो जोदपार उनके यहां ठेरा था, कमरे का किराय क्या था पता, सात रूपय, लेकिन साब अब तो सपनों की जगा की शकली कुछ और हुआ करती थी, वो जो टाल हैने लखने होंगे, जी हां, वो आएक वैद की तुकान हुआ करती है, आप कब आया थे पहले हां, बहुत साल पहले के बात करना हूँ, लेकिन यह टाल तो हम बहुत बरसू से ऐसे ही देख रहे हैं, मैं उससे भी पहले की बात कर रहा हूँ, अपको गलती लेगी होगी, आए, बहुत जगा के बारे में गलती नहीं कर सकता, इससे थोड़ा ही आगे जाके वो सीडिया है न, जो पर बजार से उतरती है, यहां, फ़र यह वही जगा है, लेकिन शाब यह बैद की दुकान तो कभी भी नही थी, ब आगे उनको मरे खपे तो युग बीद गया साहब, लेकिन ऐसे कोई बुड़े तो नहीं थी वो, बुड़ा होते हो वकत लगता है साहब, गम लग जाय तो देखते देखते आजनी बुड़ा हो जाता है, ऐसा कुन सा गम लग गया था हूंए, बेटी का गम बहुत बुरा होता है साहब, जवान बेटी थी उसकी, भलासा नाम था उसका, चंदा, हाँ चंदा, बली अच्छी जादास थे सहाबाप की, पर, शादी नहीं करती थी, क्यों, कहती थी कोई डाक्टर लिने आएगा उसे, पर, कहां कोई आता है साहब, ब्रादरियों में बदनाम हो गई, पता नहीं कौन था जो जुल दे के चला गया, वैद भी ऐसा लगा खटिया से, कि फिर खटिया के साथ ही उठा, मरते मरते एक लंगले हरकारे को अपनी बेटी सोब गया, लंगडा, हरकारा, हाँ, नीचे नीली घाटी में रहता था, वहाँ एक करखा घर खुला था उन दि सुना एक चंदा भी वहाँ काम करती थी, बाप के मरने पर जब घर आई, एक बच्ची थी उसकी गोद्मे, पती नहीं आया था, कुछ कहते थे मर गया, कुछ कहते थे छोड़ दिया कहते हैं, यह दियादा, भूस कहते हैं, वो दिखाना, यह तो मेरी, दिखाओ तशेख, हुआ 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 है है क्या हुआ हाुआ हाँ माँचाई है या च्छाई है पता नहीं, शाया है यह जरा से आके एक बैद जी है, उनसे लेब करा लो फॉरें ठीक हो जाएगा अच्छा? बहुत अच्छे बैद है, हाँ यह आई पतिया, कौन-कौन सी मिली? भेरे लो थतुरे के पत्ते मिल गये थे और एक मरीज मिला बाबा, उसके पेर में मोच आ गई है अभी आएगा लेब कराने के लिए, वो बजार की सीडिया है न, वहीं से गिर पड़ा खोदी गिर पड़ा था या तूने धक्का दिया था? में क्यों धक्का देती? क्या पता, अपने बाबा के वपार में मदद कर रही हो हाँ हाँ, कोई गिर पड़ा तो मैंने धक्का दिया, पता नहीं क्या समझता है मज़ा ओई वही, जो राम जचित्ता काँ आओ, आओ, आज़ा क्यों? मोचा गई पाऊ मैं? चे हाँ ऐसा ही लगता है बटबटब चूक भई दो नैन से और ठोकर खा गए पाऊ मूरत मुकिया भूल करे और भुकते सारा गाऊ लापाँ दो तो बादा की सीडियों पर से फिसल पड़े हाँ जे हाँ कोई बात नहीं, बज गए कहीं तखना उतर जाता तो मुश्कल हो जाती चंदा, जरा तारफीन का तेल ले आ अंदर से गरम करके ला रही हूं बाबा हल्दी भी लाओ, फोम डालके हाँ, वो भी ले आ देखा, मरीज के आने से पहले ही दवा के तेयारी शुरू हो गई आप चोतिश-वोतिश का चक्कर भी जानते हैं गया चांदता हूं अच्छा अच्छा इसलिए आपको पहले से पता चल गया सब देखा, यह है मेरी जोतिश, सारे शेहर की ख़बर रखती है कहां से आये हो? ची, कैलकटास नाम क्या है? अ, अमरमाद, गिल क्या करते हो? डॉक्टर ही बढ़ रहा हूं आखरी साल है इसलिए तयारी के लिए यहां यहां हूं देखो काम करे सो सोट करे और कुछ करे, अपीम कर्मों की गत प्राणी भुकते थैली भरे हकीम अगर सिर्फ पैसे कमाने की भावना ना हो मन में तो इस जैसा और कोई दूसरा काम नहीं है, अमरमाद अमर्नाद क्या? गिल ऐसी प्रसंता मिलती है सेवा से कुछ पूछो नहीं पूजा जैसा काम है जी इसलिए तो डॉक्टरी पढ़ रहा हूं तो शेर में को लोगे दवा खाना गाव में तो चलेगा नहीं क्यों? अरे इतनी मैंगी दवाईयां यहां कहां बिखेंगे अमर्नाद गिल हाँ हाँ गिल यहां तो अमरी जड़ी बूटियां ही चलेंगी पुन्य कमाय कीकरी और पीपल दान करे जंगल जैसा वैद कहां जो सब का ध्यान करे एक बार यह विधियां सिखनों बाबा मन की भावना आपसे सिखूँगा रहते का हूं यहां? ठेकेदार जोदपाल की कोठी है ना वहीं रहता हूं बहुत नजदी के यहां से बाबा पत्ती अचा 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 जोदपाल की बाडी में रहते हो ठाबे में? जी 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 वित्यारती होकर ठाबे में खाना खाते हो अरे भाई अवल कैसे आओगे? नए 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 आज से तुम हमारे यह खाना खाओगे क्यों चादर? जी शुक्रिया कितने पेसे? नए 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 तहने दो क्या उसते संभाल के, संभाल के लो, मेरी चली रे जाओ चंदा, मेरी चली दे दे शाम को याद से ले आना जा लुश वुश मोच वाला थाया नहीं मोच क funky सवाल है धरम खाते में कि लगे रहते हो, गाउवालों से पैसा नहीं लेते, कि गाउवाले हैं, बाहर का एक मिला था, वो भी विद्ध्यार्थी निकला, विद्ध्यार्थी नहुआ, पता नहीं क्या हो गया, एसे फूकत में सबके इलाज करते रहोगे, तो कैसे चलेगा, कल को शादी करनी है मेरी, तब क्या होगा, नहीं करेंगा, पक्की बात है, वचन देते हो, वचन तो दे दूँ पारे, सारी उम्र कौन पालेगा ऐसे दर्द को, अब तो मैं सरदर्द हूँ, जब मैं चली जाओं तो जाय करना, जंगल में, सुनो जंदा, एक काम करता हूँ, मैं खुद देखाता हूँ, मैं अमनात को, यहीं पास ही में तर रहता है, जोदपाल की बारी में, कोई जरूरत नहीं, मैं हंसा किया जा रही हूँ, रास्ते में देख लूँगी, पैसे धेला मिलता नहीं, उल् अरे, तुम, आओ, अंदर आओ, तुम आये नहीं, खना खने, बाबा रास्ते देख रहे थे, नहीं आसका, बुखार है, और ये फाओं भी सुझ गया है, कुछ भी नहीं खाया, नहीं, बुख भी नहीं है, दूद घरम किया है, वही पिलूँगा, तुम बैठो, मैं ला देती हूँ, कहां रखा है दूद, वहां रशोई मैं, इस वक्त दूद पी कर सोजाओ, बाबा से कहूंगी कला कर पट्टी कर जाएंगे, रहां, तुम्हारे यहां थर्मोमीटर है, क्या है, वो थर्मोमीटर, क्या चीज, वो एक काज की ट्यूब होती है, क्या होती है, नली, कांच की नली होती है, उसके नीचे की तरफ मर्क्यूरी होता है, क्या होता है? मर्क्यूरी का मतलब, हाँ, पारा, पारा होता है, उसको मूह में लगाने से टेंपरेचर का अब बुखार का पता चलता है, इसमें हसने की क्या वाद है? बुखार देखने के लिए भी कोई नली होती है क्या? हम तो छूब कर बता देते हैं कि बुखार कितना है अर्शा, छूब कर बताओ, कितना बुखार है? है, ज्यादा नहीं. कल दवा लेकर रहा हूं, बुखार के लिए? कौन सी टैबलेट्स हैं तुम्हारे पास? आ, गोलिया कौन सी है? गोलिया वोलिया नहीं, वो बनप्षय के फूल होते हैं न? उसे उबाल कर काड़ा बना दूँगी? तुम तो खुद अच्छी खासी बैद हो? दिन राज जड़ी बुटियों में रहकर, मेरी बकरी भी आधिवैद हो गई है, मैं नहीं हो सकती? हम, हो सकती हो. मैं जाओ? हाँ जाओ. यह, छड़ी ले जाओ? यह भी रहने दो, मुझे जरूवत पड़ेगी. बाबा, नाश्टा कर लो. रख दे बैटी, यह लो गोलिया और यह चूरन. उस चड़ी वाले का क्या करना है? तु भी चले जा. यह दबहे ले जा. और साथ में यह लेप भी लगा देना. बाबा, उससे चड़ी वापस ले लो और पीछा छोड़वा लो. यह तु लेने के देने पड़ गए. एक रोग के पैसे तु दिये नहीं, दूसरा और लगा लिया. दे देगा विटी. और सुन, साथ में कुछ खाने को भी ले जा. लू. अरे भाई, विद्ध्यारती है, विद्ध्यारती. देश का भविष्य होते हैं यह लोग. देश का भविष्य कभ होगा पता नहीं. अभी तो हमारा भविष्य हो रहा है. ऐसी छड़ी पकड़ी है, छोड़ता ही नहीं है. बाप्रे, इतनी किताबे पढ़नी पढ़ती हैं, डाक्टर बनने के लिए? और नहीं तो क्या, यह वैद की थोड़ी है? क्या आदमी बकड़ी के पास बैठा और सीख गया? मेरे बाबा को बकरी कहा? मैं यह ने बकरी को बकरी कहा. मैंने मेरा मतलब, तुमी ने तो करल कहा था, लजह जो सीख जाए, इतना आसान नहीं है, तीन सउ पता नहीं कितने, अधान किस्म की. जड़े हैं, फूल हैं, पत्ते हैं. एक एक पत्ती पहचाननी पड़ती है, तब जाके आदमी कुछ सीखता है, ऐसे थोड़े ही किताब पढ़े और इलाज कर लिया, खुद क्यों नहीं इलाज करते है अपना, तुम भी तो डाक्टर हो, खुद ही कर ले था, लेकिन मुझे जो दवाईयां चाहिए, वो यह आने म मिलती है, कहां मिलती है, कलकत्य में, तो वहीं गिरना था, यहां क्यों गिर है, कलकत्य में छड़ी नहीं मिलती, नए, मैं यहीं ले जाओंगा, तीन रूपे के लिए थी बाबा ने, कोई पेर से नहीं काटी थी, हाँ, बाई, चंदा, आओ, नमस्ते, अरे बाई, मैं तो तुमारी चाली भूल गया था, इतने तुनों देखा नहीं न, छे, धर असल मैं अपनी चाली भूल गया था, अर बाई, इनकी भी ताली लागा जाना, आओ, बैठो, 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 अच्छा यह बताओ, अब त चंदा, हो चंदा, किदर आओ, किदर आओ, मैं कहता हूँ, यह क्या, नमस्ते बस्ते कुछ नहीं, अरे भई, मैं माने तुमारे, नमस्ते, पड़ाई कैसी चल रही है, जी ठीक चल रही है, अब बल आओगे न, जी उमीद तो है, उम, साल में कितने मरीज मारोगे, यह, जी, अरे भई, जाने वाले की क्या चंदा, आते जाते रहते प्राणी, मर जाए, तो आई थे उसकी, बच जाए, तो वैता जानी, बाबा, इस मन की भावना के साथ-साथ, दोहे बनाना और सिखा दीजे, ऑपरेशन करते-करते बोलता रह धान दीजे आता होती है न, वह, बस मुझे तमारी दाक्री में चीर फाल अच्छी नहीं लगती, तुम भी करते हो, चीर, तो करनी ही पड़ती है, किसमें करनी पड़ती है, सरचर उसका कुछ नहीं होता, सरचरी ही होता, बाबा, यह सरचरी की विदिय आजकल काफी तरख क अब तो डॉक्टर दिल भी बदल देते हैं अच्छा भाई हम तो अच्छे विचारों से आदमी का दिल बदल देते हैं क्यों चंदा और क्या खाँ खाँ अच्छा इन दगा बहुत ही अच्छा भाई जो भी रूखा सुखा है घर का बना हुआ तो है सुनो जब तक तुम यहाँ हो हमारे में मानो अरे चड़ी के लिए जारे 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 दस दिन से चड़ी के पीशे पढ़े है बबा मेरे पेर की फिकर ही नहीं है इसे चड़ी रे चड़ी कैसी गले में पड़ी चड़ी रे चड़ी कैसी गले में पड़ी पेरों की पेड़ी कभी लगे हाथ कड़ी चड़ी रे चड़ी कैसी गले में पड़ी छड़ी रे छड़ी कैसे गले में पड़ी सिधे सिधे रातों को तोड़ा समोर दे दो सिधे सिधे रातों को तोड़ा समोर दे दो बे जोड़ रूहों को हलका सा जोड़ दे दो जोड़ दो न तूट जाए सांसों की लड़ी जोड़ दो न तूट जाए सांसों की लड़ी छड़ी रे छड़ी कैसे गले में पड़ी चड़ी रे चड़ी कैसी गले में पड़ी चड़ी रे चड़ी कैसी गले में पड़ी पैरों की बेरी कभी लगे हत चड़ी छड़ी दे छड़ी कैसी गले में पड़ी छड़ी दे छड़ी कैसी गले में पड़ी छड़ी दे छड़ी कैसी गले में पड़ी लगता है सास में तोटा है काच कोई चुगती है सीने में वेनी से आच कोई आचल से बांधली है आग की लड़ी छड़ी रे छड़ी कैसी गले में पड़ी चड़ी रे छड़ी कैसी गले में पड़ी पेरों की पीडी कभी लगे हत कड़ी छड़ी रे छड़ी कैसी गले में पड़ी छड़ी रे छड़ी कैसी गले में पड़ी छड़ी रे छड़ी कैसी गले में पड़ी आपकी इजजद के बिना हम आपके गर में गुसाये हैं Mr. Mehta, Dean of Government Hospital How do you do? Mr. E. Suratwala, Chief Sergeant और डॉक्तर कमल बोस को तो आप जानते ही हैं अलो डॉक्टर, प्लीस राव एक क्लीनिक की ओपनिंग के सिसले में आपको इन्वाइट करने आएं वेल जेंडलमन, थैंक इफ़ा दावना बर आम यह रोन अ कंप्लीट हॉल इने मैं यह चुटियां बिल्कुल अके लिए गुजारना चाहता हूँ हम आपका ज्यादा वक्त नहीं लेंगे, मिस्टर गिंग बहुत छोटा सा फंक्शन है क्या है कि निली घाटी में हमें क्लीनिक शुरू कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि उन यंग डॉक्टर के आप भाउस्ताफ जाई करें जो शहर छोड़कर इस दूर दालाज इलाके में करियर शुरू कर रहे हैं यह क्लिनिक कहां खोल रहे हैं निली घाटी में कब? नेक्स्ट वीक, फ्राइडे ठीक है थेक है थेंक यू यहां कोई करखागर है जहां कपड़ा बनाया जाता है जहां है तुसे ही लेकिन बहुत छोटा सा है गाउं की आउरतें काम करती है और को खास मशूर भी नहीं उससे तो सिलीगुरी का पावरलूम अच्छा है देखने के काबिल कपड़ा भी अच्छा बनता है अच्छा ऐसे वाला निवे मैं पहुंचाओंगा क्यारा बज्या हम लोग खुद आपको लेने आजाएं को कि बाई नेली काटी खास चास उजरी खास और दचाओंगा आईए, आईए जी मैं एक चंदा नाम की वहिला को ढून रहा हूँ शायद आपी कहीं आँ काम करती है चंदा, हाँ, शायद है एक, कुछ बूड़ी सी आउरत है जी, शायद वही होगी आप फेरिये, मैं बुला देता हूँ आउ, अंदर आजाओ मा, खबराने की कोई बात ने यही है ने चंदा चिने, माफ करना मा आपको तकलीफ दे जाओ मा, जाकर काम करो तुम वो इतनी बुड़ी नहीं हुए होगी अब पैचानते हैं उन्हें हाँ, पैचानते लोगा तो खुदी चल कर देख लीजिए आपको पक्का मालुम है वो यही काम करती हैं जी, हाँ, सुना तो यही था आप यहाँ कब से काम कर रहे हैं मुझे दस-बारा साल तो हो गए मैं उससे भी पहले की बात कर रहा हूँ खरीब बीस साल पहलो अब मुनिम जी सुनिया दो 20 साल पहले चंदा नाम की कोई अवरत यहां काम करती थी किस नाम की चंदा चंदा यह नाम था ना मुझे तो कोई याद नहीं पड़ता यहीं की रहने वाली थी जिनहीं वो डाजलिंग से शादी करके आई थी उसका पती लंगडा था ओ आप लंगू हरकारे की बात तो नहीं कर रहे है हाँ वही उसी की बात कर रहा हूँ उसने किसी बैद की बैटी से शादी की थी हाँ मुझे जी वही उसी का नाम चंदा है हाँ हाँ वो यहीं काम करती थी रंगाई खाते में सूत रंगा करती थी शादी के एक साल बाद ही पती मर गया था उसका एक छोटी सी लड़की भी थी लंगू से मैं उनी को ढून रहा हूं मुनिम जी कुछ पता है कहा है कहा मिल सकता हूं ने ये तो मैं नहीं कह सकता बाबू किसी पिछले जनम की बात लगती है इतना मालूम है लंगू के मरने के बाद भी तीन-चार बरस तक यहीं थी जड़ी बूटी की खूब पैचान थी उसे बस उन्हीं धिनों में वो कहीं चली गए शायद धौलपूर गई होगी जन्दा नाम की औरत धौलपूर है? जियां विद्वा है एक बच्ची है उसकी नीली घाटी साय थी करीबन पंद्रा साल पहले जड़ी बूटी की खूब पैचान है उसे वैदक भी चानती है इस नाम की किसी औरत को हम तो नहीं जानते है शुक्रेश राजली इंस नीली घाटी और नीली घाटी से यहाँ धॉल पहला बस इतना जानता हूँ है इस तरह मिलना तो बहुत मुश्किल है साथ कितनी जगों पर गएं आप उसके पती का नाम नहीं मालूम उसकी बेटी का नाम नहीं पता और जिसे आप जानते हैं वो पतानी जिन्दा भी है के नहीं वो मरे नहीं ये ये नहीं हो सकता लेकिन उसकी बेटी मिले तो आप पैचान लेंगे उसे पैचान तो लूँगा चेहरे से नहीं तो आवास से जरूर पैचान लूँगा आवास तो भी होगे जिन्दा की दिल दूल्ड़ता है है फिर वो ही फुरसत के रात दिन दिल गूंड़ता है फिर वो ही फुरसत के रात दिन बैके रहे तसबरे जाना किये रूंड़ता है है फिर वो ही फुरसत के रात दिन दिल गूंड़ता है फिर वो ही जाडों की धरों धूँआ आंगन मीलेत कर जाडों की धरों धूँआ आंगन मीलेत करे आंखों पे खीच पर तेरे गामन के साई को आंखों पे खीच पर तेरे गामन के साई को आंखे पड़े रहे तसी करगात लिये हुए दिल गूंड़ता है दिल गूंड़ता है फिर वही पुर्चत के रात दिन दिल गूंड़ता है फिर वही झालवता है था वही पुर्चत के लिए खीच पर तेरे वही पुर्चत के वही पुर्चत दिल गूंड़ता है भूंड़ता है फिर वही पूंड़ता है या दर्मियों ती रात जो फुरवाई या चले या दर्मियों ती रात जो फुरवाई या चले थंडी सपेद सादरों पे जागे नेरे तक थंडी सपेद सादरों पे जागे नेरे तक तारों को दिन दे रहे सक पर पड़े हुएं दिल घूंडता है ओ दिल घूंडता है फिर वही फुरसत के रात दिन दिल घूंडता है फिर वही दिल घूंडता है फिर वही फुरसत के रात दिन रात दिन बैठे रहे तसवरे जाना कि ये हुगे दिल घूंडता है फिर वही फुरसत के रात दिन पिल दिल वही फिए रात एक्स्क्यूज मी, मुझे एक लड़की का पता मालूम करना है, अगर आप चानते हूं तो किसकी लड़की? चंदा नाम की लड़की है, औरत मेरा मतलू जड़ी बुटी की खोब पहचान है उसे लीली घाटी चाही थी आ रहे ने एक पच्ची भी है उसकी, विद्वा है थापा बैच की बीटी? जी आगा, वही, कहां है, कहां रहती है? हाँ थी, बहुत अचलर की थी थी, बतलू, अब नहीं क्या? नहीं, चली गई थी यहां से बहुत साल पहली की बात है, जड़ी बूटीयां जमा करके लाया करती थी बेचाय करती थी बेचारी, मेरे पास यहां दवाईयां भी बोटा करती थी पड़े बुरे दिन काटे उसने पता नहीं कहां से एक धुन चड़ गई थी कहती थी, सहर जाओंगी बेची को पढ़ा लिखा कर दागदर बनाओंगी पर भागों हे थी, अपनों के हाथ में ही लुटती रही क्या हुआ था उसने, कहां गई वो जाने कौन था वो थानू के तिनू क्या नाम था उसका उसके पती का भाई था बताती थी पर भाई क्या जी पूरा कसाई था जो कमाती थी, ले जाता था कि अबर दस्ती घर में रखनी की कोजिस करता था धंकी देता था कि लड़की को उठा के ले जाओंगा उसी के लिए बदनाम होने लगी थी बेचारी बस एक खराबी थी, पुरबुर करती रहती थी अपने अपसे बाते करती रहती थी पर दवाईयां बनाने का सौक था मैं कहूं दमे के लिए बोराज के पत्तों को कीज कर दवा बनाते तो अपने रुसके गिनाने लगती थी कहती थी भेरल के पत्तों में सातों नमक डाल कर दो अगई का बताता हूं बताता हूं भाई बात तो पूरी होने दो क्रिवपन आज हुं पूरी होने का सूर अज़ बताता हूं थाम्टर दो अई पूरी होने खिसे थी जाराज राता हूं थाम्टर क्रिवपन दो अवद से राईय में सम्टर अबस्टर ढ़ताता है तेक दाल जो जोधा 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 जोधाल हाँ वही लो तुम देख लो वही लिखके गई थी उसी की लिखा गया है ठेकदरर जोधाल पिलिकोठी सिल्यकोडी पिल्यकोठी तो यही है लेकिन दो साल हो बेज कर चले गए यह थेकदार मिस्टर जोधाल आजकील कहा हां रहता है वो है तो रेटायर हो चुके है कलकत्ता ही में रहते है कुछ के साद एक चंदा नाम की औरट थी देखे, मैं बहुत दूर से उनका पता खोशता हूँ आया हूँ, वो कहां मिल सकने है बसकना बता देलिए कोटी के पीछे माली रहता है, उससे मिलकर पूछ लीजिए, वही उस पगली का ख्याल रखता था पगली? हाँ, बड़ी का दिमाग तो चल गया था और छोटी? उसी से पूछ लेजे न वही बता देगा एक लास पानी मिल सकता है हाँ, हाँ, जरूर मिल सकता है आपकी तबियत कुछ ठीक नहीं लग रही है, साहब लेजिए एक पगली रहती थी यहाँ, चंदा हाँ, उसकी कोई ख़बर बता सकता है वो तो अपने ही रही साहब, गुजर गई कब? आठ मेने हो गए कैसे कुजरी? क्या हुआ था? बड़ी दुख घरी कहानी है, साहब मैं तो सुन-सुन के रोता था आखिर-ाखिर में बिलकुल होश चले गए थी पागल पन में इधर उधर भागती रहती थी किसी के भी हाथ में किताब देखती थी तो भागकर पकड़ लेती थी पुछती थी परिक्षा हो गई तुम्हारी परिक्षा हो गई डाक्टर बन गए जब डाक्टर बन जाओगे तो मेरी बेटी से शादी कर लेगा उसे भी पड़ा ना उसे भी साहब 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 दुपन की दुपन की हालत में कठा एक पुराना ओवरकोट था वही पहने रहती थी और हर वक्त साथ एक छड़ी रखा करती थी एक बार कहा था मुझसे जब मैं मर जाओं तो ये छड़ी मेरे साथ जला देना और कजली उसका क्या हुआ शहर जाने के बाद उसके और कोई खबर नहीं आई महिने दो महिने में पैसे भेज देती थी मा के लिए और कहलवाया था अच्छी नौकरी लग गई है और पढ़ रही है जब डाक्टर बन जाएगी तो खुदा के इलाज करेगी मा का उसका कोई पता ठिकाना है कभी नहीं भेजा उसे ये मालूम है के चंदा मर चुकी है हाँ जो पैसे लेकर आता था उसी के हद कहलवा दिया था मैंने फिर पैसे आना बंद हो गए तो मैं समझ गया कि उसे ख़बर पहुंच गई होगी ये कजली को पहना के देखा करती थी और ये कजली से कहती थी जब डाक्टर बनेगी तब दूंगे पता नहीं कहां से उठा कर लाई थी ये भी रगदूं साहब हाँ, ये सब रख दो सुनो, उठी भी आदे क्या है साहब इसमें शायद वही होगा क्या साहब मैंने उसे एक सफेधार दिया था हाँ थी दातका मैंने देखा है कजली से कहती थी उसके दहेज में देगी हाथी दातका नहीं था मैंने यूँ ही जूट मूट कह दिया था तो मुससे जगडने लगी उस वक्त मैं वापस शहर जाने की तयारी करा था बहुत खुबसूरत है हाथी दात है कितने का है साथ सो पनरा रुपे का क्यों इतने रुपे तुम्हारे पास कहां से आए वो इतने रुपे थे इसमें रखे हुए दिन कितने हुए मेरा कोई खर्चा नहीं होता क्या खर्चा क्या होता है खाना तो फोकट का खाते हो कपड़े मैध होती हो एक दूद आता है दो वक्त का बस और क्या और यहार पैतालीस रुपे का इसे क्या मंदिर में बावा जी भागते है पैतालीस का है लगता नहीं है क्या हाँ लगता चो है निकालो बाकी पैसे पाकी के कौन से पैस है आठाने की चाई पी और आठाने रिक्षा की आठाने की चाई क्या बाल्टी में पी थी पी नहीं नहाया था जेब दिखाओ कुछ नहीं देखो अठावन रुपे तस्वीर अची है यह कहां से आया मुझे नहीं बताओ यह कितने का है तुम्हें मेरी कौसम आरे नहीं नहीं यह देखो यह टिबिया है नहीं तीन रुपे की है और यह हार बारा आने का हार मुझे नहीं चीए से बारा आने का हार मैं क्या भिखारन हूँ अरे वा 45 अधा तो अच्छा था बारा आने का है तो बुरा हो गय चंदा कुमारी हार तो वही है बारा आने का हार भी कोई हार होता है हार बारा आने का है तो क्या हुआ दिल तो बारा आने का नहीं हटाओ हाथ क्या होँ कान मत खो जाओ क्या हो जाता है देखो तुम यह वैद की छोड़ दो खामो खा किसी मरीज को मार डालोगी तुम डाक्टर बन जाओ, मैं छोड़ दूंगी मेरे डाक्टर बनने में देर किस बात की है कुल दस दिन की बात है अगले मंगलवार को जाओंगा, बुद को एक्जाम सोंगे क्या होंगे? परिक्षा, इम्तिहान तुमने कुछ कहा था ने, तुमें कुछ मिलेगा, डाक्टरी का? हाँ, फर्स क्लास की डिग्री उसके बाद मैं किसी को भी मार सकता हूँ बाबा से बात कब करोगे? मंगल को तो जा रहे हो मंगल को अभी पांच दिन बाकी है मैं कली बात कर लूँगा क्या कहा वे? मैं कहूंगा मैं शादी करके चंदा को सात ले जाना चाहता हूँ बाब कुडोलि से जाने कभी समय नई तो हो गया मरनाथ नहीं ऐसी बेच दिया तो बेटे समझे कि बाप में बोज उतार दिया सर से नहीं बेच नहीं ऐसे नहीं अरे मेरी किसमत अच्छी है, जो चंदा जन्मी मेरे घर में, तुम्हारी भी किसमत अच्छी है, सो तुम्हारे गर जा रही, ऐसी लक्षमी जी इसके गर जाये, वही जाओ पिटी जाओ, तुम्हारा करता रहा मुझ पर जब भी आओगी, तुम्हारा धन तुम्हारी हादे ली पर रख दूगा जाओ वही, आखरी बार चंदा को दिखा दा यह सफर जो सोचा था चंद हफ्तों में मुझे वापस उसके पास ले जाएगा वह परसरों नमा हो गया बहुत बड़ी भूल की मेना इसका अंजाम इस तरह होगा, यह मैंने सोचा भी नहीं था वापस आना चाहिए था मुझे वापस आना चाहिए था येस प्लीज आश्परिन है आपके पास गिल्स की गोलियां दूँ बहुत अच्छी है साब बहुत जल्दी आराम आजाएगा अच्छी है वह भया उसमें कलोरिन जादा दवाई कम होती है आप मुझे आश्परिनी दीए जैसी आपकी मर्जी अच्छी है अच्छी अच्छी दफाहो हराम जादे दस रूपे में के सारी राध बैठेगा कोठे पर अपना घर समझ रखा है फिर आई इस कोठे पर तो कटवा के कववा को फिकवा दूगी हाँ तेरी तुमे अच्छी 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 मेरी चपल दे दीजिये ले पकड और जाकर मार अपनी बीबी के सर पे चले आते हैं सब साले तू क्या देख रहा है सेट चुसकी माननी है तूपर आ ने तू फूट या इसे चलना कजली क्यो अपना धंदा खराब कर रही है तेरा खुस्सा तो बस खुदा ही समझे चल साहब एस्परिन ये लीजी आपका एस्परिन आप भी किस जंजर में पड़ गए साहब ये तो यहां अर्शाम होता है यह लड़की कौन है यह लड़की पेश्या है साहब जबान नहीं सुने आपने आप ऐसी गंदी सवान कभी कभी तो यहां ऐसे गंदे शेर सुनाई पड़ते हैं कि शरीफ आदमी तो घर जाकर अपने कान धोले तीन रुपए लडरी में आप का बलत पर दरे कि औ выглядит अपका बलन्स आप लड़स कर दो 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 घबूना को घबुर्टा वार दोगका डिन जबूपकाल हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है जिए को कोई कचली नाम के लड़की है नहीं मैं उसे मिलना चाहता हूँ अभी लेटी है विचारी का आहक निप्टा के ठक गई है कोई और चलेगी जी मैं मुझे उसी से काम है काम तो सभी को एक होता है आओ ए उट पॉने वै चल अंदर जाके सो बैठो एक अजली चल उट कोई आया है तरे लिए उट बेटी सोने दोनो मौसी और कितनी हड्डियत उडवाँगी चल उट पेटी कोई बड़ा अमीर आदमी लगता है एरा गेरा होता तो मैं खुदी भेज़ देती चल उट उट मुझे नहीं लगता हो बैठेगा पाक के चला जाएगा मिल ले उसे हैं और तीस चालिश से कम नहीं लेना पाक कर पीक कर प्रवर उट है सीट इतनी इस्याई चालिज चाल पायरी बतुफ कुछ प्योंगे, विस्की नहीं है, धर्रा मिलेगा, मेरे जैसा, चलेगा? नहीं बेटी, मैं सिर्फ तुमसे मिलने आया था? यहठी क्या है, यार, सिधाधदे की बा करो ना? मा, मैं किसी और काम साय हूँ, बेटी X. यह, बेटी बेटी, मत करो, बहुत सुना है मैने, बैठना है तु बोलो… तुहारा नाम क्या है? नाम पूछ के क्या करोगे, घर में बिठाना है मुझे, खांदन देखना है, माँ पागल थी बाप लंग रहा था और क्या पूछना है, तुम्हें आराज क्यों दियो बेटी उफो, मौसी, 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 मेरी बात तो सुनो बेटी तुही सभाल इस बुठ्धे को, यह तो गोद लेने आया है मुझे क्या हुआ, चल चल ले अंदर चल स्थेंग ध्यों प्यूंदर्ण गाह को, लुए उल इसले को है मौसी, मौसी, मौसी है, क्यों आराजय को दोल्ट अरे, ओई कचली, देख तेरा बुढधा, आया है, जाना, जा आगे हैं अब? मेरी बात सुनो, बेटी फिर बेटी, चलो, चलो निकलो, निकलो, चलो जाओ आजाते हैं साले पजचर गहींगे, इनकी तो मैं तो अब क्या चाहिए? कजली चाहिए विस्की है मेरे पास, सोडा चाहिए, मिलेगा? आगे न रस्ते पर, आओ यूंदे अगे विस्की है निकलो जाओ मैं सोडा लाटीम जाओ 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 पारुब पारुब चुशकी लोगा साथ जी ची नहीं तुम बेक जीरी के शादू में आगा है जी ऐसी है शाली एक बाप बुशे लग गई तो दूसरी जमते ही नहीं अब हरसल कोई आगी पसंद इन्में से कोई नहीं पसंद तो चल जा फिर अंदर चा चलो रभी खेलते पैसे हैं ना बिलकुल है पसंद में भी आओ किया बैटे रहो या रुपा चल रहा है जर प्लेट रखना जरब मेरा बाटना में भी आती है जल्दी आना कोई अलग बैटने की जंगा नहीं है है पांश्टु रुपया जास्ती लगेंगे कुल बार नहीं है आओ सोड़ा लेकर आना जाएए सहर जी जाएए बैठो कब से पिते हो जब से यह धंधा लगा है पहले जाता था जब अजस्ती पिलाता था अब साली आदत लग गई है ना प्यूं तो नीद नहीं आती ग्लास नहीं रख रहेगा क्या का कुछ नहीं कजली के देर अब कोई बाहर ले गया अरे खेल ना काई को भाव खा रही है चल चौधरी तु घूंके आ वो गहां के साथ बैठी है देखने तो दे चौधरी क्या कर रहा है तु बहुत मोटी आशामी पासी है तु बैठ कजली मैं इससे निपट लेती हूँ चल चल जरा बाहर क्या निपट ले यह बहुत लोग आते हैं कोई कोई दिन तो बहुत लोग आते हैं यह कोई दिन साला ऐसा खाली जाती है के पूछो मत खाली दारी वाला भी आता नहीं कोई लेकिन गंगुरनी है ना बहुत ख्याल रखते हैं अपनी लड़कियों का हां बिल्कुल मा की माफिक देखते हैं साली प्योना तुम तो बहुत देरे जल रहे हो जल्दी भी क्या है अखे रात रहोगे तुम बाहर भी जाती हो हां कोई एतवर वाला आदमी हो तो गंगुरानी भेजती है एतवार वाला मतला वो गंगुरानी आदमी देखकर समझ जाती है बड़ी जिंदे की देखे है उसने मेरे साथ बेच देगी तुम्हा देखने से तो लगता है एक रात के लिए नहीं बहुत दिनों के लिए शही सबाहर नहीं इस ही शहर में जितने दिन में यहां रहूंगा उतने दिन मैं समझती हूँ मैंने भी जिंदेगी देखी है लेकिन पैसे बहुत लगेंगे पैसरों की फिकर मत करो जितना काहोगे देदूगा लेकिन तुम्हे वही रहना होगा मेरे पास मनजूर है ठीक बोलो कबसे? आज से कितने पैसे लोगी? बोलो बुला को रानी को पैसकी देखे जाओगे नसे के बाद नहीं हा? बना अगसे यही है कितने एते मं, कितनीह यह दो udah पाई है हाँ? सोचाओन! अगाँ, गनाजाँ? मै कागाँ एंटुम सोचाँ यब दिप प्रियाँगाँ काचाँगाँ इस जदे जदे हाई, अजदी हेई माँस हाई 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 नमस्ते साहब नमस्ते वाराज ये चाय बाहर लौन में ही रख दो आपका बहुत देर तक इंचार किया मैं हम देर हो गए थी है पड़ो सुना वो आफिस से जो पेपर जाएथ है वो मैंने साइन करके रख दिया है वोने लेकर तुम वापस चल जाओ ध्यान सिंग को भी अपने साथ ले जाना मुझे उसकी जरूत नहीं पड़ेगी और आफिस से के दाना इन चुट्टियों में मुझे बिल्कुल टिस्ट अब ना करें मैं कब लोटूंगा मुझे नहीं मालूं और किरिन से के ना बिसनस को के संबाल ले कुछ पूछना है जी नहीं जाग गई है कल रात साली बहुत जड़ गई थी तुम जाओ चाने की तयारी करो यह अंग्रे जी सरा बड़ी हराम जादी चीज है तेखो गाली मत तो सराब को दी है तुमको थोड़ा ही शराब को सही लेकि लड़कियों के मुझे गाली अच्छी नहीं लगती रड़का हो यह लड़की गाली गाली है इसमें अच्छा लगने के क्या बात है आज चलो तुम्हें नए कपड़े ले दें मेरे पास हैं बकसे में रखें फिर भी और ले देते हैं ले दो यार मेरे को क्या है वेकि मेरे पैसों में से नहीं कटेगा पिजनिस के बड़ी पक्की हो तुम्हें और क्या सरीर बेच के जीने बड़े में मालूम हो यह क्या कर रहे हो तुम्हें क्या बीडी क्यों पी रही हो बीडी बीडी तो पीती हो मैं पीती हो ठीक है लेकिन यहां सब के सामने अगर नव पीओ तो कोई हर्ज है देखो यार यह तो बहुत मुश्किल हो जाएगी तुम्हें पैसा दिया है ठीक है लेकिन यह बीडी के तर उठक बैठक मत करा विडी मत पीओ गाली मत दो यह मत करो वो मत करो किस बात का पैसा दिया है तुम को भी मालूम है, मेरे को भी मालूम है देखो, अगर तुम्हे इतने ही तलब है बीडी की तो अंदर जा कर पियो बाहर नौकर जा कर हैं, लोग देखते हैं, उनमें अगर मेरी इज़त रखलोगी तो महरबानी होगी वर्ननादों के बाहर चलते हैं, जो मर्जी करना, मैं कहा मना करता हूँ इज़त्धर आदमी के साथ अपनी बड़ी बेज़ती होती है इस जाली सर अपका ट्रॉंकॉला है कलकतिस हलो, हाँ, बोलो किलन, बस ठीक हो, है पैसे है मेरे पास, जरूद हो कि तुमंगवालूंगा हाँ, सुनो, मैं माथूर और ध्यान सिंग को वापस भेजाओं हाँ, ओ, डोन पॉदर, और डोन पॉदर में अलसो क्या, ठीक है, तुम साइन कर देना, ओके सॉरी सर, सुबह सुबह आपको जिस्टर किया, आज मैं वापस जा रहा थ। सोचा आपसे मिल लूँ, कलकतिस अगर आपको कोई चीज भिजवानी हो तो मुझे बता दीचिए सेट, अरे सेट, क्या है वो अपने कपड़ों का बकसा कहा रहे गया, यार रात कोन ऐसे मिसाल आप ख्याली भूल गया बाहर गाड़ी में पड़ा है, ड्राइवर से काव निकाल देगा वहां तो कब जा रहे हैं आप? सोचा आपसे मिलता है, चलोगा जी नहीं, अब चलूँगा मैं आपको जादा रिस्तों करना नहीं चाहता I have a good time, sir मिल गया, गाड़ी में था तुम्हें इसी वक्त पूछना था? क्या होगा? कुछ नहीं है, तुम्हारे पास कुछ और पहने के लिए नहीं है कुछ साड़िया तुम्हें तियार हो, बाजार चलते हैं देखो तो, कितनी खुबसूरत लगती हो ऐसे खामो खामो रंग रोगन थोप लेती हो अपने मूँपर अरे, तुब तु बिल्कुल आसेख के तरह बात करते हो यह तो साला कोई नहीं बुला अच तक ओफो, यह साला बुले वगर तुम बात नहीं कर सकती हो बुरा लगता है, तुमको तु नहीं बोलूगी यार यह इन मेंसे एक साड़ी पहन लो कौनसी पहनोगी? जो तुम्हे पसंद हो तुम पहन लो, मैं बाहर जाता हूँ बाहर क्यों जाते हो? तुम्हारे सामने पहनतूँ यार मेरे सामने शर्म नहीं आएगी तुम्हें कि शर्म लोग कितने पैसे लगाते हैं शरीर का हमेशा थोड़ा ही रह गसा तुम्हार बोलने जा रही थी हाँ, मैं बाहर जाता हूँ मैं तुमको समझ गई क्या समझ गई हो? तुम वो दूसरी तरह की आदमी हो दूसरी तरह की आदमी? वही आशिक मजाज लड़के रखते हैं सिर्फ घूमने के लिए सराब पिने के लिए नाचने गाने के लिए है न? हाँ, मैं वही दूसरी तरह की आदमी हूँ लेकिन तुमने गलती की यार क्या? अगर चंपा को चूल लेते तो बहुत अच्छा होता बहुत अच्छा नाचती है इतना सिखाया मुझे लेकिन आया नहीं, मतलब ठीक से नहीं आया तुमको दिखाँगे हां अच्छा पहन रसाय आफ मेदे इसक मिलो पूलत के बलम चदा हट के बलम चदा हट के मेरे इसक मिला हो जड़के बलम चदा हट के बलम चदा हट के बलम चदा हट के है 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 मारूं की आंस क्या है ये? क्या हो रहा है? मेरे मारूं की आंस मेलो पड़ जाएगा आना बलम चदा हट के मेरे इसक मिला हो बलम जड़ा हट के, बलम जड़ा हट के हो मेरे पिश्क लोग खोल ड़त के बलम जड़ा हट के, बलम जड़ा हट के सुखली से पत्री है मोरी कमडिया सुखली से पत्री है मोरी कमडिया का परिया से पूंधी है मेरे कज़रिया कज़रिया का चंपे जड़ा रच्चे रच्चे मेरे इस मेरे पिश्क मेला उलच्के बलम जड़ा हट के बलू जड़ा हचके, हु मेरे इसमेला खोल जड़ा के बलू जड़ा हचके, बलू जड़ा हचके क्या हुआ, चक्कर आरे? हाँ, थोड़ा अशा. बसकर बात हो गया. अच्छा नहीं लगा? अच्छा! बादी अच्छा! मेरे सेहां मेरे मेरे च्छा, मेरे आजर खढाती, मुख ना ख़ाता जड़ा हचके, हचके, हचके मिरे इसमेला राफों सटके, बलू जड़ा हचके, बलू जड़ा हचके, अरे मारूं की आपकर तो बस करो खटली तुम्हारी ली तो कर रही हूँ इतना पैसा कर्चा करते हो मेरे उपर तेरे पैसों की फिकर मत करो बहुत है मेरे पास चितनी चाहिए मांग लेना मुझे क्या करना है दो बक्री डालदरू मिल जाए बस और क्या जारे नहीं प्योगे? नहीं, आज नहीं जब यह खराब है? ज़रूरी थोड़ा है रोज पी आदमी मैं तो नहीं रह सकतू या एक दिन छोड़के देखो तुम तो अपने धन्दा छोड़वागे यार जब यह सब नहीं करती थी तब कोई नहीं कोई साला आ जाता था जब अजस्ति जहर पिलाने के लिए अब तन मार के सीखा तो तुम आगे तब क्यों नहीं आये? कब? जब मैं छोटी थी? तब नहीं आ सका उसी का तो प्रैस्चित कर रहा हूं लेकिन उस वक्त आते तो तुम्हारे मेरे इस्क नहीं जमता था क्यों? लेकिन मेरी मा से जम जाता वो भी बहुत खुपसुर होती है क्या करती थी तुम्हारे मा? मर्ती थी बस 20 साल साली मर्ती रही किसी हरम जैते डक्टर के लिए वो सब मत याद दिलाव साला मेरे खांदन की बाद कभी मत करना पहले बोल देते हूं नंगों में बैठकर अब नंगा नहीं लगता मुझे सारीफ लोगों में बैठकर अब तरोम आती है अपना नंगापन दिखने लगता है तुम खुद ही तो नंगों में जाकर बैठ गई हो जांस उटके गई थी वह वापस चले आओ वो चमार का किस्सा नहीं मालूम दिन रच चमड़े की बजार में रहता था इतर के बजार से गुजराओ तो बेहुस हो गया बहुत दिनों बाद गया था ना इसलिए रोज रोज गुजरेगा तो बेहुश नहीं हो जरूरत नहीं साला जीदे से जाने में खुद को नंगा लगे उहां के जरूरत है जाने की इतर बजार के इतने चक्कर लगवांगा कि चम्रे के बू भूल जाओगी कुछ और गलियों में भी तो रही हो हमेशा से तो ये साहब ये गुसल खाने में रहे गया था ये तुम्हारा है? हाँ हाँ ये मुंगा क्यों पहनती है? किसीने निशानी दे थी किस ने? कोई था? अब नहीं है हाँ, है कहां है कैसा है वो नहीं मालू नाम कहा है उसका? कुंदन ठूना है उसे ठूना है तुम क्यों परिशन हो ते मेरे जिंदगी के लिए दरुपी होगे गिलास लाओ अब तो इजद्दा लगती हूं तुम्हारे साथ हाँ एक बात है यार तुम अच्छे आदमी हो लेकिन अपने काम के नहीं मतलब? पहली बार औरत रखिये है हाँ शादी वादे नहीं की? नहीं क्यों? बहुत साल पहले की बात है एक लटकी से प्यार किया वापस आकर उसी से शादी करने वाला था लेकिन उनी दिनों ऑपरेशन करते वे मेरा हातों एक आदमी की मौत हो गई तो डक्तर हो? यह सर्जन पुलीस केस हुआ तीन साल की जेल होगी उसी शर्मिनगी की वज़े से ना मैने उसे खबर की ना वापस आया ना शादी की कान मत खुजाया करो जहर बाद हो जाता है कान मत खुजाओ जहर बाद हो जाता है तुम्हें किसने बता है कान खुजाने से जहर बाद हो जाता है मा माने बताय था बच्पन में कान जा रहे हैं नेली घाटी कभी गई हुआ बच्पन में कैसी ये दाया बस दो ही जगे याद है मुझे एक करखाख़ जहा मा काम करती थी और दूसरा हस्पतार जहा मा मुझे लेकर जाया करती थी क्यों डाक्टर उसे कहा करती थी मुझे डाक्टर ही पढ़ा दे फिर फिर क्या यूही बगे पढ़े कोई डाक्टर बन जाता है तुम चाहो तो अभी पढ़ सकती हो बन सकती हो डाक्टर एक बात बोलू मुझे डाक्टर नाम से नफरत है इतनी नफरत तो मुझे उस आदमी से भी नहीं जिसने मुझे रंडी बनाया जितनी उस डाक्टर से है जिसके लिए मेरी माँ पागल हो गई थी एक बार जिंदगी में मिल जाता तो तो? क्या करोगी? क्या करूंगी उस तो मुझे भी नहीं मालो लेकिन इतना जानती हूँ जो करूंगी वो बहुत बुरा होगा क्या थी क्युक्त हमें मैं मैं तो क्या क्या राट करमाँ अनलाज करें क्या बार जाई जा उस रामजयदी के मजाल है हात उतव है मेरे ऊपर सारे खामगान को पिसके रख दूगी हाँ तेरी तु मैं तुम चुप करो गजली क्या वाद है महाराज साभ मैंने इससे कहा ता रसुर्ण ना हाथ मत दाले इसने मेरी मन नहीं तू को रदर मना करने वाला तेरे बाप का घर है मैंने हाथ पकड़के इसको बाहर किया तो इसने मुझे माह पर से गाली दी आपना अलग क्या है साभ देखे साभ आपका मुझे इतने दिन चुप है यह कौन है हम इसे अच्छी तरह जानते हैं हम इसके हाथ का छुआ नहीं खा सकते हैं अगर आप खा सकते हैं तो इसी से पकवा लीजिए ठीक है मैं इसी से पकवा लूँगा आप चाह सकते हैं आप ठीक नहीं कर रहें साभ आप जैसे जद्दार आगली मेरी यजद आपको समाले की ज़रूद नहीं मैं खुद समालूँगा अप तंख लिगने पर चाहिए इसाप पाँगा साथ कुछ नहीं आद आप आप महराज को तो निकाल दिया वन्ने दे साने को और खाना साला कुन पता है मैं पकाऊंगी मुझे क्या आते नहीं आते खाते देखो भूल जाओगे इधारा मी पिल लेको अच्छा जा बगव अच्छा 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 क्यों काम है तुम्हे क्या काम है उससे मुझे ना सुही तुम्हे तो हो सकता है नहीं मुझे कोई काम नहीं मुझे नहीं मिलना उससे अच्छा तुम कुंदन से प्यार करती थी मुझे तो हो सकता है कुंदन अभी तुम्हारा इंतजार कर रहा हो इतने दिन कोई किसी का इंतजार नहीं करता क्यों तुम्हारी माने इंतजार नहीं किया था एक डॉक्टर का पीच साल एक बार मिलने में कोई हर्ष्ट तो नहीं तुम नहीं समझते मैं अब उसके काविल नहीं रही और मैं उसे कुछ छुपाऊंगी भी नहीं देखो कजली वो सकता है उस डॉक्टर ने भी यही सूचा हो और वापस नहीं है वो डॉक्टर अगर लॉट आता कजली तो तुमारी माँ से माव ने कर दे दे कहीं? कुंदन कुंदन यही रहता था ना जी हाँ वो यही रहते हैं मुझे जरा मिलना है उनसे कुछ काम था वो बहार गय है काम से मुझे बताईए मैं उनके पत नहीं हूँ तो शादी कर लिए उसना में एक बात कौं कर लिए तुम भी किसी से शादी के नहीं कर लेती एक अच्छी जिनकी गजारो तो अच्छा को नहीं देता है मा के कोक से कोई रंडी नहीं पैदा होती बनाने वाले मिल जाते हैं मुझे भी एक मिल गया था कौन? दिनु मेरे बाप का भाई बेटी-बेटी कहकर बुलाता था और उस वक तुमारी मा कहा थी? मा को अपनी सूधी कहा थी उस वक्त? वो तो पहले ही पागल हो चुकी थी चड़ी रे चड़ी कैसे गले में पड़ी तू तो बिलकुल पागल हो गई है चंदा मा अंदर जाओ दिनू फिर क्यों आया तू? अरी तेरे बाप का भाई लगता हूं बेटी चाचाता हूं कहकर के बाद कियाकर हमेशा तू तू का अगरती है बहुत देखा है तेरा भाई चारा साबर मना कर चुकी हूं यहाने की जरूरत नहीं अरे अगर आता भी हूं बेटी तो तेरा भाला बुरा देखने को आता हूं देख उपर बड़े अस्पताल में मैंने डाक्तर से बात कर लिये ले चलके चंदा को भरती करवा दे मुझे पागल खाने में नहीं भेजना है मा को मैं खुद इलाज करा लूँगी मुटी काका हाँ वेटी मुटी काका मैं मा के लिए दावा लने जा रही हूं तुम जरा मा का ख्याल रखना क्या पिटारा कोल रखा चंदा कजली दब दुलहन बनेंगे यह पहनांगी उसे अरे दुलन तो उसे कल बना दू पर साली माने तब न अब भी कैसे शादी करेगी पागल हो पहली डाक्टर तो बन जाए जब डाक्टर बनेगी ना तो तो यह यह दूंगी उसे ही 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 अरे किस डाक्टर के लिए जिन्दगी बरबाद करती मर खब गया होगा कभी कावो तो कजली कजली अरे कजली चली गई क्या दवा लेने स्कूल गई है डाक्टरी पढ़ने क्या काम है ठेकेदार साब उपर बुलाए है आयत उपर भेज देना सहला ठेकेदार कब तक बचा के रखेगा अरेकेदार कि अरेकेदार तू यहां क्या कर रहा है क्या काम है तुझे क्या काम देपा क्या क्या अरेकेदार कर दो खचा है पहें पीजाती है हुआ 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 है उसी बेहुसी में उठाकर शेहर लेकिया मुझे करी रख, बंद, अंधेरी, कोठरी और जिस दिन उजाला देखा उस दिन विक्चुकी थी मैं गंगुरानी के कोठे पर यह क्या क्या तुमने? अगर उसक्त में अपनी कखली के पास होता तो करणानी के तुमने तुमन neutral बंद, प्रयखा यु अब ही हुआ हे जसुमने के तुमने काता हुआ है यह, जस्य बंद्ट है प्रवीर्ट गुद मार्निंग खुद मार्निंग थैंक यू आज सुबह बहुत जल्दी उठ गए तुम्हारे साथ तो मेरे दिन राथी बदलने लग गये है रात को जल्दी सो जाती हूं सुबह जल्दी उठ जाती हूं अज सुबह खामखाब पुजा करने को जी जा रहा था फिर कर लेती पुजा आती है शीखी ही नहीं लो तुम प्याँ लो ना तुम्हारे लिए जलाया है तुम्हारे भी होगी प्योगी तुमको पसंद नहीं इसलिए सोचे तुम्हारे सामने नहीं प्योगी मतलब मैं नहीं हूंगा तो प्योगी क्योगा कुछ नहीं भूल गई थी तुम भी हमेशा थोड़ा ही साथ रहोगे और अगर कहूं के हमेशा रहूंगा तो मैं हमेशा के लिए अपने पास रखना चाता हूं तो जितने दिन हो बहुत अच्छा है सारी जिंदगी का वादा मत करना बहुत डल लगता है इसी वादों से एक बार मेरी मा से वादा किया थर किसी नहीं और दूसरी बार मैं किसी से वादा करके चली आई थी अब कितने सारे पैसे थे यहां कहांगे बटव भी हाँ मिल गए कितने पैसे थे इतने सारे अब इतने रहे गए ऐसा खर्चा करोगे तो वापस जाने के लिए कुछ भी नहीं रहेगा थोड़े से रख दू समाल के हम खजली बहुत साल पहले इसी तरह एक लड़की मेरे प्रेशन समाला करती थी उस पार भी मेरी वापसी के लिए उसमें साथ रुपय बचा के रखे थी वो ना रखती मैं ना जाता तो तो बहुत सालों के बाद कुछ अजीब सा लग रहा है बहुत साल पहले जब कुंदन था ऐसा लगता था कुछ कहा तुमने कुछ नहीं महाराज कहां चले गए थे आप अब तक नाराज हो मुझसे कलती हो गए थी माफ कर देना मैं अपने कपड़ें लेने आया हूं वो तो नहीं मिलेंगे कुछ नहीं मिलेगा देखो काका ये घर तुम्हारा है और इस घर के साहब भी हमारा यहां कुछ भी नहीं ना साहब है ना घर साहब ने तुमको घर समालने के लिए रखा है तुम ही समालो के हमें क्यों रखा जाता है कैसे रखा जाता है तुम्हें नहीं मालूं काका कोई घर थोड़ा ही देता है हम जैसियों को तो फिर क्यों आयो यहां एक जद्दार आदमी को खराब करने के लिए धंदे के लिए आई थी काका और वो ही भूल गई थी आउरतों की तरह देखने लगी थी उसे पता नहीं ये सब कैसे जाग गया मेरे अंदर काका काका तुम वापस आजाओ में में किल चली जाओंगी तुम्हारे साप का कुछ नहीं जाएगा काका मैं ही कहीं की न रहूँगी न घर के न गर के न कौन साला कमबख्त आगया इस वक्त चलो उटबे टुकडे देख जरा तुम आउ से ठाओ अंदर आजाओ बैठो बैठो कहो इस वस्त कैसे आना हुआ अभी तो पहले पैसे खत नहीं हुए तुम्हारे एक बात करने थी इसलिए समझ में नियातर कैसे कहूं आपसे लड़की बदलनी है क्या उप गए कजली से अब समझेंगी नहीं बात यह के कजली एक अच्छी लड़की है किसी अच्छे घर के लड़की है और मैं उसे यहां से निकालना चाहता हूँ ्वाइची वछे कोई नहीं है इन में सब किसाँ अब रंडिया हैं हाहँ धन्दा अच्छा कर लेती हैं तक तुम सीधे-सीधे काम देखो और गुटलिया हमें वापस करदू इन्हें बीजने की न कोशशिश मत करो कजली से कितना कमा लेती हैं आप कितना कमा लेंगी और कब तक कमा लेंगे पाफ साल दस साल पंदरा साल उसके सारी जिन्गी से जो आप कमा सकती है उन्हों से ले लिजे तुम्हें कजली ने भीजा है या उसे नहीं मालू है उसे तुम्हेंने जिकर भी नहीं किया उसे मनाने यहां मेरी बेटिया रहती है तुम लोग बेच सते हो अपनी बेटियों को मैं नहीं बेचती उन्हें वो भी काव नहीं है ऐसी कोई रकम जो आपने सिर्फ सुनी हो लेकिन देखी नहों जिन्गी में वो भर लीजे मैं चुका दूँगा लेकिन कचली मुझे दे दीजे मैं आपके जवाब के इंदिजार करूँगा रुके रुके से खदम रुके बार बार चले रुके से खदम रुके बार बार चले परार में तेरे धर में परार चले रुके रुके से खदम रुके बार बार चले रुके रुके से खदम सभानाई गई बार बार चले जींद से जागे सुखाना आए कलबान जींद से जागे थी एक रात की ये जुन्ड़ी गुदार चले ये एक रात की ये जुन्ड़ी गुदार चले रुके है रुके से खदम आए प्सके दुन्हं एहसान दिर का सीने पर उठाए फिर देखे एहसान दिर का सीने पर ले तेरे ख़दमों में ये करदी उतार चखे ले तेरे ख़दमों में ये करदी उतार चखे परार में तेरे घर में परार चखे रुके रुके से पदम रुके बार बार चले रुके रुके से पदम रुके बार बार चले रुके रुके से पदम रुके बार बार चले रुके रुके से पदम कि यह क्या पहन रखाए कि कपड़े जो हमेशा पहनती हूं इसमें हाईरान होने की क्या वात है उठो, उठके कपड़े बदल लो देखो, यह मर्दों की तरह हुकुमत चलाना बीवी नहीं हूँ तुम्हारी क्या बुरा है इन कपड़ों में? गंदी लगती हो इन में लगता है कोई बाजारी लगते हैं यह कपड़े के जानते नहीं कहा से लाए हो मुझे? देखो, कडली में तुमसे कोई बहस नहीं करना चाहता चुप चाप जाके कपड़े बदल लो वो नहीं सुना तुमने? कववा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया मैं तो अपने धंदे ही बुलने लग गई थी जरत धंदे पे गई थी इसलिए कहा गई थी? अपनी गाहक की हां वो चौधरी यह थे उस दिन बैठे थे तो आया थे क्यों गई? क्यों गई बाहर? तुम्हें यह क्या तकलीफ है? कि इस बात की कमी है तुम्हें तुम्हें पैसे चाहिए ला? क्या मैं तुम्हें पैसे नहीं देता? तुम्हारे वक्त तुम्हें पैसे नहीं मिलते जानती हूं यह वक्त तुम्हारा खरीदा हुआ है तुम्हारे इसा बेमानी नहीं करूंगी यह मिले थे, तुम रख लू निकल जाड़ी, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, मर कुछ नहीं कर सकता कीचर से निकली हो, कीचर में ही रहोगी मगल इसका जो भी समान है, इसका हाल कर दो कचली, बात क्या है? अरी बोलना, कुछ नहीं, कुछ नहीं मेरे, रास्ता फुल गए थी, जम्पा मेरे अंदर, मेरे अंदर अभी तक एक और जी रही है मैंने सुचा वो कबकी मर की, लेकिन, लेकिन, जीती है वो मेरा, मेरा मा बनने को जी चाहता है, जम्पा मा बनने को जी चाहता है लवट आई बननो हमारी कहा है कजो आईये, आईये लवट आई ससुराल से चलोट, उधर बैठो क्या लग रही है साडी में अर इस बुढ़े ने सजमी तुझे दुलन मना दिया यूँ देखके तो कोई भी तुझे घर बिठा ले चलोट ना, कुर सुए बैठ नया नौ दिन, पुराना सौदे अरे हम तो तुम्हारे बरसों पुराने यार है वो आज है, खल चला जाएगा और हम, हम हमेशा तुम्हारे है सुन लिया ना, चल हट यहां से उस साले दल्ले ने तो भाव भड़ा दिये गश्टी होगे दल्ला होगा तू, तेरे बाप का नहीं खाता वो खबरदाज उसे गाली थी साले जाएगा धेले की साली गश्टी और बात करती है क्या कहा, गश्टी होगी तेरे कोई घाल निगला जाएगा कि यहादा इस वाली जाए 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 जाए! क्या हुआ? गाली दे रहा था किसे? उसे जिसके साथ रहती हूं आजकल वो क्या तेरा खसम लगता है? नहीं, मेरा कोई नहीं लगता लेकिन चौदीरी कोन होता है उसे गाली देने वाला लेकिन तुझे इतना बुरा क्यों लगा है? इससे पहले तो कभी नहीं देखा था इससे पहले कोई मिला भी तो नहीं था इस तरह इतनी इज़्जद भी तो किसे नहीं दी थी मुझे पहली बार किसे ने औरत की तरह देखा है मुझे विश्या की तरह नहीं उसने अभी तक छुआ भी नहीं है मेरे जिसम को मौजी, वो सच मुझ प्यार करता है मुझ से, उसके प्यार की हाथ तक नहीं सह सकी कजली, वो प्यार करता है तुझ से कि तू प्यार करती है, तेरा सुर्वी तो बदला हुआ है देख बिटी, इन कोठों की सीडियां कभी किसी घर के आंगर में नहीं उतरी इन कोठों से जाके कभी किसी लड़की को बस्ते नहीं देखा आज तक किसी मर्ग के बच्चे में इतना दम नहीं देखा जो आता है, बहकी विसास लेकर आता है, जब ताप उतर जाता है तो लेकिन पहली बार, कोई आदमी इतना खरा दिखाई दिया इतना सच्चा सुनाई दिया, वो बुढधा तेरा, जिसके साथ रहती है आजकल मेरे पास भी आया था वो, तेरे खीमत चुकाने वो, वो यहाँ यहाँ था? हाँ, और यह खाली जेग ले गया, मैं कुछ भी भर लूँ, एक कभी नहीं हुआ बेती लेकिन लाखों करोड़ों में अगर एक बार, कोई एक भी बस गई, तो समझों कि मैंने और तोनी का धर्म पुरा किया अगर को तुझे अपना ले, तो जाओ, चली जाओ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक कोड़ी भी नहीं चाहिए चमपा, मैं जाओ, मैं चली जाओ, एक बार सिर्फ एक बार, मैं, मैं पूरी और आउरत बनना चाहती हूँ, जाओ, मैं अधोरी नहीं रहना चाहती, मैं अधोरी नहीं रहना चाहती प्रवाई झाल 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 तुम्हारी कचली प्यार करने, अपने आप तुम्हें सौंपने. इस शरीव के आगे भी कभी कुछ देखा है. सोचा है, पैचाना है किसी को. तुम्हारी माने क्या इसी दिन के लिए तुम्हें चन्मा था? इसी बाजार के लिए पहला किया था तुम्हें? अच्छा हुआ ये सब देखने से पहले चली गई चन्दा. चन्दा? अगर वो इस डॉक्टर के लिए पागल न होती, तो तेरे लिए हो जाती. तु उसे पागल बना दीती. चन्दा तुझी ये बनाना चाती थी? ऐसे देखना चाती थी? इसे जानती होना? आ जानती होना इसे? ये परांध्या, ये दो पट्टे, ये सिंदूर, ये सब देख रही हो? तुझे दुलहन देखने के लिए पागल पन में भी वो दहे जमा करती रही. और तु? मैं कौन हूँ? ये ही पूछना चाती है. मैं वही दॉक्तर हूँ. दॉक्तर हूँ. जिसे अपनी माँ का बतला लेना है तुझे. बोलो, क्या बतला चाहिए तुझे? कहो क्या चाहिए? मैं पुझे लाओने के ले बतला में झाएyorum जी। झेत हुझे मैं झेता जी। झेत पुझेम पुझे मैं झेता ही। सरा मैं झेता हुझे पुझे मैं झेता हुझे जी। सरा मैं जी, उी हुशेたい हुझे मैं हूँ Men Our Fr извill溉 कर दो कर दो भाओ कर दो हा गो थ। तर कर कर दो है प्रहणिंग अभाद रंग मंगल गजी साथ हीलो कर दो कर दो कर दो वापस कि वे कुछ चाही है मैं से वो के हार्द में, के चुप है, नहीं? यही हो न तुम, 20 साल मेरी मा को इंतजार कराय था? तुम ही हो, जिसके लिए मेरी मा पागल हो गई थी? जिसके लिए जिन्न के उजड़ गई थी उसकी? नहीं वो बस सकी, नहीं तुम्हारे लिए मैं भी बिग गई बजार में? तुम्हारा ही दोश है सब, सब मा, मा तुम्हे कभी नहीं माफ करेगी, कभी नहीं करेगी, कभी नहीं करेगी मा मेरी, चंदा माफ नहीं करेगी मुझा मेरी कजली तु माफ कर सकती है मुझे मैं जानता हूँ बेटी, मैं दोशी हूँ, पापी हूँ इसलिए तु बार बार तुम्हारे पास आता था तुमसे अपना प्राश्चित मागने में थी मुझे, मुझे मुझे माफ कर दो, बेटी मेरे साथ चलोगी? पीछे मुड़ कर देखने के लिए हम दोनों के पास कुछ नहीं है, मेरी चलो मेरे साथ आप पीछ pickles ये जæते roughly कि व्यास कर देखना कर दो प्यूम्यार कर्दान। झाल झाल